मित्रों नमस्कार। अक्सर कहीं भी जाओ, कहीं पे भी मिलो तो लोगों, लोग अपनी अपनी समस्याएँ डिस्कस करते हैं। उसमें सबसे ज़्यादा मैंने नोट किया वो समस्याएँ होती कौन सी हैं। वो समस्याएँ हैं कि साहब हमारी पैतृक संपत्ति है, एक Ancestral Property है और उसमें क्या पोजीशन है और हमारा ऐसा मामला है, ये सब पूछते हैं। ये, ये मुकदमा करने के लिए नहीं पूछते हैं कि साहब हमको कोई केस करना है, बल्कि वो अपने राइट्स के बारे में जानते, जानना चाहते हैं कि वो Ancestral Property जो एक दादा लाई property है, जो एक जिसको पैतृक संपत्ति कहते हैं, उसमें उनकी क्या पोजीशन बैठती है, वो, वो कहाँ पर खड़े हुए हैं, ये सब जानकारी। और ये जानकारी होना भी चाहिए। क्यों? क्योंकि legal awareness programme के तहत हमारा मिशन भी यही है कि आम जनता, लेमैन टू लॉमैन तक ये उसके अधिकारों से अवगत कराया जाए कि उसके अधिकार हैं क्या। जीवन से संबंधित जो भी मैटर्स होते हैं उनके संबंध में अपने अधिकारों की जानकारी लेना बहुत ज़रूरी होती है। तो इस जानकारी को उद्देश्य है, यही उद्देश्य है। और इसी के तहत आज हम एक नया सब्जेक्ट पे आए हैं जिसमें कि Supreme Court का बड़ा ही इम्पोर्टेंट ऑर्डर है और उस ऑर्डर को हम अभी आगे डिस्कस करेंगे। और उसी के आधार पर ये क्वेश्चन है कि Ancestral Property पैतृक संपत्ति में अपने हिस्से का Will या वसीयत कर की जा सकती है या नहीं। मतलब एक Ancestral Property जो कि दादा लाई property है, पिताजी के पिताजी या पिताजी से ऊपर आई है, से आई है, स्वयं नहीं खरीदी है, पैदा होते ही उसमें राइट्स क्रिएट हुए हैं, तो क्या उसमें अपने हिस्से का, और वो डिवीजन भी नहीं हुआ है, अनडिवाइडेड property है, अनडिवाइडेड Ancestral Property में क्या अपने हिस्से की Will की जा सकती है, वसीयत की जा सकती है? ये जो है क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जवाब है हाँ, की जा सकती है। अब Ancestral Property में अपने हिस्से की जो कि अनडिवाइडेड है, अभी उसका डिवीजन नहीं हुआ है, आप इस बात पे गौर करें जो मैं कह रहा हूँ कि उसका डिवीजन नहीं हुआ है, Ancestral Property है, उसमें एक coparcener जो मिताक्षरा स्कूल हिंदू लॉ के हिसाब से, तो उसमें उस हर एक जो पैदा हुआ है उसका भी हिस्सा बन जाता है पैदा होते ही। तो क्या अपने हिस्से का एक coparcener जो अपने हिस्से की को Will करके, Will के माध्यम से उसकी व्यवस्था कर सकता है? जी हाँ, कर सकता है। तो बंटवारा भले ही ना हुआ हो, लेकिन हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 के अनुसार पैतृक संपत्ति में यदि किसी coparcener का हिस्सा है, हित है, इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट उसका अधिकार होना, फिजिकली हाथ में होना और इंटरेस्ट होना में थोड़ा अंतर है। क्योंकि डिवीजन तो हुआ नहीं है Ancestral Property का, तो डिवीजन नहीं हुआ तो अभी अपने हिस्से में तो आई नहीं है, तो फिर जब हिस्से में फिजिकली तो आई नहीं है, तो उस लेकिन उसका राइट है, उसमें उसका जो भी पार्ट बनेगा अकॉर्डिंग टू उसकी फैमिली कंडीशंस, तो कितने कोपार्सनर्स हैं, कितने जगह उसको डिवीजन होना है, तो वो अपने हिस्से का, अपने हित का जो उसका इंटरेस्ट है उस property में, उसके लिए वो Will के माध्यम से किसी और को दे सकता है, Will कर सकता है। और अब इसमें होता क्या है, तो इसमें सोचने की बात है, इसमें नई बात क्या है, नहीं, इसमें चिंता है बहुत सारी। क्या होता है, एंसेस्ट्रल पुरखों की property है, उसमें अक्सर पैतृक संपत्ति में ऐसा देखा गया है कि बंटवारा नहीं हो पा रहा है, बंटवारा हो नहीं पाता किसी भी वजह से, तो coparcener इस चिंता में जीता है कि उसके पुरखों की जो property है उसमें जो उसका हिस्सा है उसके ख़त्म हो जाने, उसकी मृत्यु के बाद वो कहीं बाहर के लोगों के पास ना चला जाए, वो हमारे पुरखों की property पुरखों में ही रहे। वो चाहता है कि उसका डिवीज़न भले ही ना हो पा, नहीं हो पा रहा है, लेकिन उसका हिस्सा उसके ही लोगों के पास जाए। तो इसको इस पॉइंट ऑफ व्यू से उस, वो उसकी मृत्यु के बाद पैतृक संपत्ति में उसके हिस्से की क्या स्थिति बनेगी, तो इसके लिए वो Will कर सकता है। और पैतृक संपत्ति में इसका मतलब ये हुआ कि पैतृक संपत्ति में जो कि अनडिवाइडेड है उसमें coparcener अपने हिस्से की Will करके अपने जिसको भी देना चाहे वो दे सकता है। अब इस संबंध में हमको ये जान लेना आवश्यक है कि इस, अ, कि यदि किसी पैतृक संपत्ति में किसी coparcener का हिस्सा है, वो तो हो गई जब जन्म लिया है हिंदू फैमिली में लिया है, तो उसके जन्म होते ही उसके द्वारा उसको स्वतः ही एक पार्ट मिल गया, उसका हिस्सा क्रिएट हो गया, उसका हिस्सा क्रिएट हो गया। पार्ट तो जब डिवीजन होगा तब होगा, लेकिन इसका हिस्सा मिल जाता है। उस हिस्से के लिए वो Will अपनी मृत्यु के बाद उस हिस्से को किसी को भी दे सकता है, चाहे डिवीजन नहीं हुआ हो। ये बात मैंने कई बार इसलिए रिपीट करी कि ये बात क्लियर हो जाए कि डिवीजन नहीं हुआ है तब भी वो अपने हिस्से का Will के माध्यम से किसी को ट्रांसफ़र कर सकता है। ये वाली बात कैसे आई और क्यों आई और कैसे क्लियर हुई, इस बात को क्लियर करने के लिए Hon'ble Supreme Court के द्वारा तय किया गया। कौन से मामले में? ये मामला है Radhamma and others versus H N Muddu Krishna and others, civil appeal number 7092 of 2010, और ये ऑर्डर हुआ 23 जनवरी 2019 में, 2019 में। इस, इस मामले को हम डिस्कस करेंगे और इस केस से Supreme Court के इस महत्वपूर्ण ऑर्डर से समझने के लिए हमें इसके फैक्ट्स भी जानना पड़ेगा। अब फैक्ट्स क्या हैं कि एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है पटेल हनुमय गौड़ा। पते-, पटेल हनुमय गौड़ा ने दो शादी करी, उनकी दो पत्नी हुई और उनके पास एक Ancestral Property थी जिस, जिसका कि डिवीजन नहीं हुआ था, तो अनडिवाइडेड Ancestral Property जिसका कि डिवी-, डि-, मतलब बंटवारा नहीं हुआ, तो उसमें उनका हिस्सा भी था।
पटेल हनुमय गौड़ा का, और उन्होंने दो शादियां करी थी। तो उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में, 1962 में अपने हिस्से की जो property थी, जो उनका अपना हिस्सा बन रहा था, क्योंकि डिवीजन तो हुआ नहीं है, अपने हिस्से की को अपनी Will कर दी। और किसके पक्ष में करी? अपनी पहली पत्नी के पक्ष में Will कर दी और वो property अपनी पहली पत्नी को बाई Will दे दी। Will रजिस्टर्ड हो गई। अब आगे क्या हुआ, 1965 में तीन साल के बाद उनकी डेथ हो गई, वो ख़त्म हो गए। उसके बाद परिवार में जैसे भी चलता हो, 1976 मतलब 11 साल के बाद जो उनकी दूसरी पत्नी थी, उनकी जो लड़की थी, उसने एक सिविल सूट फाइल किया। और वो सिविल सूट फाइल क्यों किया? तीन क्वेश्चन को लेकर के किया, बड़े ही इंपॉर्टेंट है। उसने कहा कि एक तो ये जो property थी Ancestral Property थी, दादा लाई property थी, उनकी अपनी property नहीं थी। दूसरा उसका डिवीजन नहीं हुआ था, तो जब अनडिवाइडेड Ancestral Property की Will नहीं की जा सकती, पहला क्वेश्चन उसने किया। और दूसरा ये कि Will गलत है, इसको कैंसिल किया जाए, उसको कंसिडर ना किया जाए। और दूसरा उस उस हिस्से में, क्योंकि वो दूसरी पत्नी की पुत्री है और भी बच्चे होंगे, वन टेन हिस्सा उसका भी बनता है जो उसको दिलाया जाए। तो ये सिविल सूट उसने ट्रायल कोर्ट में डाला। ट्रायल कोर्ट ने इसको डिटेल से सुना और सुनने के बाद उसने ये बिल्कुल जो ट्रायल कोर्ट का फैसला आया वो उसके हक में आया और उसने ये बताया कि ये क्योंकि अनडिवाइडेड Ancestral Property है इसलिए इसकी Will नहीं की जा सकती और Will जो की गई है वो इलीगल है। तो ये तो मान लिया कि Will की गई है, Will है, लेकिन वो इसलिए क्योंकि वो Ancestral Property अनडिवाइडेड है और उसमें वो वो इसकी Will नहीं कर सकता, इसलिए उसके पक्ष में ये फैसला आ गया। अब ये क्योंकि उसके पक्ष में आया तो जो उसके खिलाफ थे, जिनको ये पहली पत्नी जिनके जिनको मिली थी, उनसे संबंधित जिन जो उसको होल्ड कर रहे थे एच एन मुद्दू कृष्णा, तो एच एन मुद्दू कृष्णा जी उस ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ कर्नाटका हाई कोर्ट में पहुंच गए। तो हाई कोर्ट ने इसको डिटेल से सुना और सुनने के बाद जो मेन चीज़ हेल्ड किया वो मैं पहले पढ़ता हूँ। वो क्या है? The respondents have established the due execution of will as required under section 68 of the Evidence Act. जो Will की गई है वो प्रॉपर एविडेंस एक्ट के 68 के सेक्शन के अनुसार प्रॉपर है। But while answering the question in reference to the 110 share of the plaintiff number 2 in the undivided share of the testator in the joint family properties, took note of section 30 read with explanation of the Hindu Succession Act 1956 and held that a coparcener derives a right to dispose of his undivided share in Mitakshara joint family property by will or any testamentary disposition By virtue of law and accordingly reverse the finding recorded by the learned trial court holding 1, uh, upon 10 share of the appellant plaintiff in the schedule of the properties. तो अब हाई कोर्ट ने ये कहा कि क्योंकि बिल तो सही है, बिल पे तो कोई dispute नहीं है कि बिल नहीं है, वो बाकायदा एविडेंस एक्ट के सेक्शन 68 को कवर करते हुए प्रॉपर है। दूसरा उन्होंने कहा कि ये, ये क्यों हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 की सेक्शन 30 में एक एक्सप्लेनेशन है और इस एक्सप्लेनेशन में इंटरेस्ट शब्द आ गया है और उन्होंने कहा कि इसके तहत ये तय हो गया है कि अगर कोई ये अनडिवाइडेड भी property है, Ancestral Property है, तो उसका जो coparcener है, जो जिसको उस लाइन, लाइन का कोई भी हो, तो वो अपने हिस्से की, अपने हित का, उस property में अपने हित का, बेशक डिवीजन ना हुआ हो, अपने हित का Will के माध्यम से किसी को भी ट्रांसफ़र कर सकता है। और इस मामले में बिल्कुल सही है, बिल भी सही पाई गई, लिहाजा ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर को रिवर्स कर दिया गया, उलट दिया गया और उन्होंने कहा कि नहीं, इसमें अब उसको कोई राइट नहीं बनता है। लिहाजा जो, जिस वो ट्रायल कोर्ट गई थी सेकंड वाइफ की लड़की जिसका नाम राधम्मा था, वो फिर उस हाई, हाई कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ Supreme Court पहुंची। तो Supreme Court जब ये मैटर पहुंचा तो Supreme Court ने बड़े इंपॉर्टेंट बात कही जिसको कि एज इट इज़ पढ़ना जरूरी है। It is true that prior to coming into force of the Hindu Succession Act 1956, no coparcener could dispose of whole or any portion of the undivided coparcenary interest by will, but the virtue of section 30 of the Act read with the explanation, a coparcener derives his right to dispose of his undivided share in Mitakshara joint family property by will or any testamentary disposition by virtue of law. तो Supreme Court ने बहुत ही स्पष्ट रूप से जो, जो फाइंडिंग हाई कोर्ट ने दी थी, कर्नाटक हाई कोर्ट ने, उसी को मान्यता देते हुए ये कहा कि 1956 में जो हिंदू अनडिवाइडेड, वो हिंदू सक्सेशन एक्ट आया 56 में, उसके सेक्शन 30 के एक्सप्लेनेशन में ये व्यवस्था कर दी गई है कि coparcener कोई भी बेशक डिवीजन ना हुआ हो, अपने इंटरेस्ट का उस property में अपने इंटरेस्ट का Will के माध्यम से किसी को भी ट्रांसफ़र कर सकता है। ये बहुत ही अहम बात है। जनरली लोग ये समझते हैं कि Ancestral Property की Will नहीं हो सकती, Will के माध्यम से ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। इसके पीछे बहुत सारी बातें निकल के आएंगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट तो है ही, लेकिन इसके पीछे बहुत सारी बातें हैं। अक्सर देखते हैं लोग कि क्या लोग मनी को पैसे के लालच में Will करते हैं, उनको चिंता भी होती है कि उनकी Ancestral Property सेफ हाथों में रहे, कहीं उसके बाद इधर उधर ना चली जाए। तो जैसे उन्होंने किया मिस्टर गौड़ा ने कि उन्होंने उसको अपनी पहली पत्नी को कर दिया। तो ये Will के माध्यम से भी Ancestral Property को दूसरे को जिसको भी वो चाहता है अपने हिस्से का ट्रांसफ़र किया जा सकता है। ये क्वेश्चन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे लोग इसमें पूछते हैं। क्यों? क्योंकि डिवीज़न नहीं हो पाता property का। अब जब property का डिवीज़न नहीं होता तो बोले साहब property का डिवीज़न तो हुआ नहीं है अभी तक, हमारा किस्सा हिस्सा कितना है ये भी क्लियर नहीं है। लेकिन मत हो क्लियर, वो अपने शेयर के, अपने property में अपने हित, अपने इंटरेस्ट का Will के माध्यम से ट्रांसफ़र कर सकता है। आज का ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट judgement के माध्यम से ये पब्लिक इशू है और मुझे उम्मीद है कि ये बहुत सारे लोगों की क्वेश्चंस का आंसर बन जाएगा। नमस्कार।